Hello friends, I am Anuj, welcome to education plug. Friends, इस वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ Bihar Police मद्य निषेध सिपाही के छः सौ नवासी पदों पर जो वैकेंसी आई है उसके लिए practice set. फ्रेंड्स, ये unique publication का practice set है और इससे पहले मैंने unique publication का एक और बुक ख़त्म कर दिया है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट बना रखा है मैंने Bihar Police मद्य निषेध सिपाही के नाम से, और जो नया बुक मैं unique publication का जो सेट मैं चला रहा हूँ इसका भी practice set उसी प्लेलिस्ट में मिलेगा। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस नए बुक का दूसरा practice set, यानी अपने सीरीज का बाईसवां practice set. तो बिना देरी के चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, संविधान सभा की मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? सो फ्रेंड्स, इसका आंसर सी होगा, B R Ambedkar. Next two number question है, मार्मागांव पत्तन स्थित है किस राज्य में? सो फ्रेंड्स, टू का आंसर सी होगा, गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन असम से संबंधित लोक नृत्य शैली नहीं है? सो फ्रेंड्स, थ्री का आंसर सी होगा, मंदजास। नेक्स्ट फोर नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में अवशिष्ट मामलों पर कानून बनाने का अधिकार किसे सौंपा गया है? सो फ्रेंड्स, फोर का आंसर ए होगा, केंद्र सरकार को। फ्रेंड्स, इसका वर्णन अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस एक में किया गया है और इस प्रावधान को कनाडा के संविधान से ग्रहण किया गया है। नेक्स्ट फाइव नंबर क्वेश्चन है, bihar में पहली चीनी मिल स्थापित हुई कहाँ? सो फ्रेंड्स, फाइव का आंसर बी होगा, बेतिया में, जबकि पहली सफल चीनी मिल शुरू हुई थी मढ़ौरा में। नेक्स्ट सिक्स नंबर क्वेश्चन है, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व ही भंग किया जा सकता है किसके द्वारा? सो फ्रेंड्स, सिक्स का आंसर सी होगा, राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर। नेक्स्ट सेवन नंबर क्वेश्चन है, मंत्रिपरिषद उत्तरदायी होती है किसके प्रति? सो फ्रेंड्स, सेवन का आंसर यहाँ पे मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, लेकिन अगर नियरेस्ट आंसर देखा जाए तो संसद के प्रति सही होगा। और फ्रेंड्स, मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट एट नंबर क्वेश्चन है, राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? सो फ्रेंड्स, एट का आंसर डी होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि राज्यसभा भंग नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट नाइन नंबर क्वेश्चन है, सुल्ताना रजिया के पिता कौन थे? सो फ्रेंड्स, नाइन का आंसर सी होगा, इल्तुतमिश। टेन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन विश्व विकास रिपोर्ट प्रकाशित करता है? सो फ्रेंड्स, टेन का आंसर बी होगा, वर्ल्ड बैंक, जिसे आई बी आर डी भी कहा जाता है। नेक्स्ट इलेवन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान प्रस्तुत करता है? सो फ्रेंड्स, विधानसभा का वर्णन है आर्टिकल 170 में। नेक्स्ट ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रसिद्ध शिव समुद्रम जलप्रपात बनाती है? सो फ्रेंड्स, ट्वेल्व का आंसर ए होगा, कावेरी नदी। नेक्स्ट थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक नवपाषाण सांस्कृतिक स्थल नहीं है? सो फ्रेंड्स, थर्टीन का आंसर ए होगा।
कुंतासी। फ्रेंड्स, कुंतासी सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है। नेक्स्ट फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, भारत में राज्य सरकारों के लिए आय का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है क्या? सो फ्रेंड्स, फोर्टीन का आंसर डी होगा, बिक्री कर। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? सो फ्रेंड्स, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात ए है, कुंचिकल जलप्रपात। फ्रेंड्स, कुंचिकल जलप्रपात कर्नाटक में है और ये वराही नदी पर स्थित है। नेक्स्ट सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विश्व विरासत स्थल नहीं है? सो फ्रेंड्स, सिक्सटीन का आंसर सी होगा, आदमगढ़ शैलाश्रय। नेक्स्ट सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, एपेक का पूर्ण रूप क्या है? सो फ्रेंड्स, सेवनटीन का आंसर डी होगा, Asia Pacific Economic Cooperation. Next eighteen number question है, निम्नलिखित राजवंशों में से किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? सो फ्रेंड्स, एटीन का आंसर ए होगा, कदम्ब वंश का उल्लेख संगम साहित्य में नहीं है, बाकी तीनों का है। नेक्स्ट नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना था किसका? सो फ्रेंड्स, नाइनटीन का आंसर सी होगा, लकड़ी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना किस वर्ष हुई? सो फ्रेंड्स, ट्वेंटी का आंसर सी होगा, छत्तीसगढ़ की स्थापना मध्य प्रदेश से अलग होकर एक नवंबर दो हज़ार को हुई थी। नेक्स्ट ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? सो फ्रेंड्स, सांची के स्तूप का निर्माण अशोक ने करवाया था। ट्वेंटी वन का आंसर सी होगा। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ स्थित है? सो फ्रेंड्स, ट्वेंटी टू का आंसर सी होगा, दिल्ली में। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सो फ्रेंड्स, ट्वेंटी थ्री का आंसर ए होगा, खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था किससे? सो फ्रेंड्स, ये प्राप्त किए थे शाह शुजा से। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? सो फ्रेंड्स, ट्वेंटी फाइव का आंसर ए होगा, पेशवा बाजीराव द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आत्मीय सभा के संस्थापक थे? सो फ्रेंड्स, आत्मीय सभा के संस्थापक राजा राम मोहन राय थे और इसकी स्थापना हुई थी 1814 में। नेक्स्ट 27 नंबर क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी? सो फ्रेंड्स, ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय ने किया था। 28 नंबर क्वेश्चन है, जीएसटी का पूरा अर्थ क्या होता है? सो फ्रेंड्स, 28 का आंसर ए होगा, goods and service tax. 29 number question है, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में डैश से निकलती है। सो फ्रेंड्स, 29 का आंसर सी होगा, अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है।
थर्टी नंबर क्वेश्चन है, विश्व का बृहत्तम डेल्टा निर्मित होता है किसके द्वारा? सो फ्रेंड्स थर्टी का आंसर ए होगा, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र द्वारा। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, लावनी कौन से राज्य का लोक नृत्य है? सो फ्रेंड्स लावनी महाराष्ट्र का लोक नृत्य है, ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, डैश भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है। सो फ्रेंड्स भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र कृषि है। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, पत्तियों में मौजूद हरा रंग किस नाम से जाना जाता है? सो फ्रेंड्स थर्टी थ्री का आंसर डी होगा, chlorophyll. Thirty four number question है, हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक है वह है। सो फ्रेंड्स ऑप्शन डी सही है, nitrogen. Next thirty five number question है, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक गोले से एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाली कितनी गोलियां बनाई जा सकती है? सो फ्रेंड्स थर्टी फाइव का आंसर सी होगा, सत्ताईस। थर्टी सिक्स का आंसर होगा ए, बीस रुपया। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह का वह भाग जो पानी से ढका है लगभग कितना? सो फ्रेंड्स थर्टी सेवन का आंसर सी होगा, दो तिहाई। नेक्स्ट थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, भारी जल वह जल होता है जिसमें क्या? सो फ्रेंड्स थर्टी एट का आंसर सी होगा, जिसमें हाइड्रोजन का स्थान उसका आइसोटोप ले लेता है। नेक्स्ट थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, डीएनए का पूर्ण रूप क्या है? सो फ्रेंड्स थर्टी नाइन का आंसर सी होगा, deoxyribonucleic acid. Next forty number question है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? सो फ्रेंड्स फोर्टी का आंसर सी होगा, femur. Forty one number question है, सौ वाट का बिजली का बल्ब यदि दस घंटे जले तो बिजली का खर्च होगा कितना? सो फ्रेंड्स फोर्टी वन का आंसर बी होगा, एक इकाई। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, पानी का घनत्व तो अधिकतम होता है कितना डिग्री सेल्सियस पे? सो फ्रेंड्स फोर्टी टू का आंसर बी होगा, चार डिग्री सेल्सियस पे। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, भूपपड़ी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है। सो फ्रेंड्स फोर्टी थ्री का आंसर ए होगा, ऑक्सीजन। फोर्टी फोर का आंसर होगा सी, इकतीस। नेक्स्ट फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश को धरती के सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय है लगभग कितना? सो फ्रेंड्स फोर्टी फाइव का आंसर सी होगा, एट पॉइंट फाइव मिनट। अगर एग्जैक्टली पूछा जाए तो आठ मिनट सोलह पॉइंट छः सेकेंड लगता है। नेक्स्ट फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है किसकी मात्रा? सो फ्रेंड्स फोर्टी सिक्स का आंसर ए होगा, कार्बन की मात्रा। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है क्या करने में? सो फ्रेंड्स फोर्टी सेवन का आंसर डी होगा, एक मिश्रण से पदार्थ को अलग करने में। नेक्स्ट फोर्टी एट का आंसर होगा ए, दो। फोर्टी नाइन का आंसर होगा, फोर्टी नाइन का आंसर बी होगा, इक्कीस सौ साठ डिग्री।
नेक्स्ट फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, किस विकसित देश के पास कोई नाभिकीय कार्यक्रम नहीं है? सो फ्रेंड्स फिफ्टी का आंसर बी होगा, डेनमार्क के पास कोई नाभिकीय कार्यक्रम नहीं है। नेक्स्ट फिफ्टी वन नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी की ऊपरी परत पर खनिज जल, गैस तथा ह्यूमस के मिश्रण को कहते हैं क्या? सो फ्रेंड्स फिफ्टी वन का आंसर सी होगा, मिट्टी। फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की सबसे पहली बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? सो फ्रेंड्स फिफ्टी टू का आंसर बी होगा, दामोदर घाटी परियोजना। फ्रेंड्स दामोदर घाटी परियोजना की स्थापना 1948 में हुई थी और ये फिलहाल पश्चिम बंगाल और झारखंड की संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट 53 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत भारत रत्न प्रदान नहीं किया गया? सो फ्रेंड्स 53 का आंसर सी होगा, डॉक्टर जी के कार्वे को। नेक्स्ट 54 नंबर क्वेश्चन है, लोकसभा के लिए कितना कोरम है? सो फ्रेंड्स 54 का आंसर बी होगा, कुल सदस्यों का दसवां भाग। 55 नंबर क्वेश्चन है, संविधान सभा कंस्टिट्यूएंट असेंबली के चेयरमैन अध्यक्ष कौन थे? सो फ्रेंड्स 55 का आंसर बी होगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। 56 नंबर क्वेश्चन है, घाटे की वित्त व्यवस्था का क्या अर्थ है? सो फ्रेंड्स 56 का आंसर ए होगा, बजट घाटे की तरह। 57 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस देश ने द्वितीय विश्व युद्ध में पर्ल हार्बर पर आक्रमण किया था? सो फ्रेंड्स 57 का आंसर बी होगा, जापान ने किया था। और फ्रेंड्स ये कब हुआ था? ये हुआ था 8 दिसंबर 1941 को। नेक्स्ट 58 नंबर क्वेश्चन है, अलंग नामक प्रसिद्ध शिप स्क्रैपिंग यार्ड कहाँ स्थित है? सो फ्रेंड्स 58 का आंसर सी होगा, गुजरात में। फ्रेंड्स इसे जहाज़ों का कब्रिस्तान भी कहा जाता है। नेक्स्ट 59 नंबर क्वेश्चन है, मांडू की रानी रूपमती का संबंध किससे था? सो फ्रेंड्स 59 का आंसर बी होगा, बाज बहादुर से। 60 नंबर क्वेश्चन है, नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सो फ्रेंड्स 60 का आंसर ए होगा, नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है। 61 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय वाद्य यंत्रों में से सबसे पुराना कौन सा है? सो फ्रेंड्स 61 का आंसर ए होगा, वीणा। 62 नंबर क्वेश्चन है, विश्व का विशालतम जीवित प्राणी है। सो फ्रेंड्स 62 का आंसर सी होगा, नीली व्हेल। 63 नंबर क्वेश्चन है, भारत के उत्तरी छोर और दक्षिणी छोर के बीच की दूरी है अनुमानतः कितनी? सो फ्रेंड्स आंसर ए होगा, 3214 किलोमीटर और पूरब से पश्चिम की दूरी 2933 किलोमीटर। 64 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन परतदार चट्टान बनाता है? सो फ्रेंड्स 64 का आंसर सी होगा, तलछट का घनीकरण।
65 नंबर क्वेश्चन है, अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए विदेशों में किसे भेजा था? सो फ्रेंड्स, अपने पुत्र महेंद्र को और पुत्री संघमित्रा को भेजा था। 66 नंबर क्वेश्चन है, विकास की प्रक्रिया में मनुष्य का सबसे निकटतम प्राणी निम्नलिखित में से कौन है? सो फ्रेंड्स 66 का आंसर ए होगा, बंदर। 67 नंबर क्वेश्चन है, IBRD International Bank for Reconstruction and Development को निम्नलिखित में से और क्या कहा जाता है? इसे वर्ल्ड बैंक कहा जाता है। 68 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था? सो फ्रेंड्स 68 का आंसर डी होगा, कारुवाकी। 69 नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी के चारों ओर छाए हुए गैसों के गोले को क्या कहा जाता है? सो फ्रेंड्स 69 का आंसर सी होगा, वायुमंडल कहा जाता है। 70 नंबर क्वेश्चन है, क्रीमी लेयर संकल्पना से तात्पर्य है। सो फ्रेंड्स इसका आंसर सी होगा, आर्थिक स्तर के आधार पर वर्गीकरण। नेक्स्ट 71 नंबर क्वेश्चन है, फ्रांस की क्रांति कब शुरू हुई? सो फ्रेंड्स 71 का आंसर सी होगा, 1789 में। नेक्स्ट 72 नंबर क्वेश्चन है, लिटराइटीकरण उत्पन्न होता है। सो फ्रेंड्स 72 का आंसर ए होगा, गर्म एवं आर्द्र प्रदेशों में। 73 नंबर क्वेश्चन है, विली विली का तात्पर्य क्या है? सो फ्रेंड्स 73 का आंसर ए होगा, ऑस्ट्रेलिया के पास का उष्ण प्रदेशीय चक्रवात। नेक्स्ट 74 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित की सुरक्षा का प्रश्न हो तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर लगाम लगाई जा सकती है। सो फ्रेंड्स 74 का आंसर ए होगा, देश के प्रभुत्व और एकता के मुद्दे पर। 75 नंबर क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स की पटना यात्रा कब हुई थी? सो फ्रेंड्स ये हुई थी 22-23 दिसंबर 1921 को। 76 नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश का शून्यावकाश में वेग अनुमानतः कितना है? सो फ्रेंड्स इसका आंसर बी होगा, three into ten to power eight metre per second. Seventy seven number question है, आंतों के रोगी के निदान में निम्नलिखित किरणों का उपयोग किया जाता है, किसका किया जाता है? सो फ्रेंड्स 77 का आंसर ए होगा, एक्सरे का। 78 नंबर क्वेश्चन है, दाढ़ी बनाने के लिए काम में लेते हैं क्या? सो फ्रेंड्स 78 का आंसर ए होगा, अवतल दर्पण। 79 नंबर क्वेश्चन है, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? सो फ्रेंड्स इसका आंसर डी होगा, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। 80 नंबर क्वेश्चन है, पौधे व पेड़ का खाना तैयार करने की प्रक्रिया कहलाती है। सो फ्रेंड्स 80 का आंसर डी होगा, फोटोसिंथेसिस कहलाती है। 81 नंबर क्वेश्चन है, विटामिन जो खट्टे फलों साइट्रस में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने में जरूरी होता है वह है। सो फ्रेंड्स 81 का आंसर सी होगा, विटामिन सी।
82 नंबर क्वेश्चन है, एक तत्व एक्स के बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन हैं, हाइड्रोजन के साथ इसके यौगिक का कौन सा सूत्र होगा? सो फ्रेंड्स 82 का आंसर डी होगा, X H four. Next eighty three का आंसर होगा A five double seven one seven. Eighty four का आंसर होगा डी सोलह। एट्टी फाइव का आंसर बी होगा बारह चौबीस तीस। एट्टी सिक्स का आंसर होगा A triple nine four seven. Eighty seven का आंसर बी होगा पच्चीस प्रतिशत। एट्टी एट का आंसर सी होगा तैंतीस। एट्टी नाइन का आंसर सी होगा सैंतीस। नेक्स्ट नाइन्टी नंबर क्वेश्चन है, जून 2022 में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने bihar के किस जिले में निर्माणाधीन हर्ल खाद कारखाने में नैनो यूरिया लिक्विड का एक यूनिट स्थापित करने की घोषणा की? सो फ्रेंड्स 90 का आंसर ये होगा बेगूसराय में। 91 नंबर क्वेश्चन है, 20 जून 2022 को जस्टिस एहसानुद्दीन असाबुल्लाह पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ ली, उनका स्थानांतरण किस उच्च न्यायालय में हुआ है? सो फ्रेंड्स 91 का आंसर ए होगा आंध्र प्रदेश में। 92 नंबर क्वेश्चन है, bihar कृषि निवेश प्रोत्साहन नीति योजना कब लागू किया गया था? सो फ्रेंड्स 92 का आंसर सी होगा सितंबर 2020 को। नेक्स्ट 93 नंबर क्वेश्चन है, bihar के किस वन अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी मिलने का प्रस्ताव है? सो फ्रेंड्स 93 का आंसर बी होगा कैमूर अभ्यारण्य को। 94 नंबर क्वेश्चन है, प्रस्तावित गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे को bihar के कितने जिलों से होकर गुजारने की केंद्र सरकार से सैद्धांतिक मंजूरी मिला है? सो फ्रेंड्स 94 का आंसर ए होगा, 9 जिलों से होकर गुजरेगी। 95 नंबर क्वेश्चन है, तीन राज्यों को जोड़ने वाले गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे का करीब कितना हिस्सा bihar से होकर गुजरेगा? सो फ्रेंड्स 95 का आंसर ए होगा 416 किलोमीटर। 96 नंबर क्वेश्चन है, सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम द्वारा जारी नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार bihar में नवजात शिशु मृत्यु दर कितनी है? सो फ्रेंड्स 96 का आंसर डी होगा 27। 97 नंबर क्वेश्चन है, bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय मंत्री गडकरी ने गंगा नदी पर बने महात्मा गांधी सेतु पुल की पूर्वी लेन का उद्घाटन कब किया? सो फ्रेंड्स 97 का आंसर ए होगा 7 जून 2022 को। 98 नंबर क्वेश्चन है, जून 2022 में नौवीं सीनियर राष्ट्रीय रग्बी टूर्नामेंट का आयोजन किस राज्य में हुआ? सो फ्रेंड्स 98 का आंसर बी होगा उड़ीसा में।
99 नंबर क्वेश्चन है, 12 जून 2022 को किस राज्य की महिला रग्बी टीम ने राष्ट्रीय चैंपियनशिप में सीनियर वर्ग का खिताब जीता? सो फ्रेंड्स 99 का आंसर ए होगा, bihar ने। और 100 नंबर क्वेश्चन है, महात्मा गांधी सेतु का स्टील ब्रिज की लंबाई कितनी है? सो फ्रेंड्स इसका आंसर ए होगा, लगभग 5.6 किलोमीटर। सो फ्रेंड्स ये था आज के इस वीडियो का डिस्कशन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय bihar.